तो Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Mosquito Agarbatti premix powder formulation के बारे में। और टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो Agarbatti business से रिलेटेड हमारे channel पर आती रहती है। तो channel आप ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि समय के हिसाब से जो Mosquito Agarbatti है, जो मच्छर भगाने वाली जो अगरबत्ती है, उसकी डिमांड भी बढ़ती जा रही है। जैसे कि हाथ में मैंने कुछ स्टिक्स रखी हुई है, तो कुछ इस तरीके से होती हैं Mosquito Agarbatti. काफ़ी सारे लोग इसके बारे में जानते होंगे क्योंकि इसका यूज़ जो है रेगुलर बढ़ते ही जा रहा है। जिस तरीके से मच्छर की क्वांटिटीज़ बढ़ रही है उसी तरीके से इसकी डिमांड भी बढ़ रही है मच्छर भगाने के लिए या फिर मारने के लिए। तो ये तो हो गई स्टिक्स, लेकिन इसका बनाने का जो प्रीमिक्स का जो फॉर्मुलेशन होता है वो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो कुछ इस तरीके से 12 इंचेस में, मतलब 12 इंचेस में ये स्टिक्स होती हैं, अगरबत्तियाँ होती हैं। तो इसमें जो पाउडर्स और इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं तो उनका एक रेशियो मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि अभी ऑरेंज Colour में ये स्टिक्स आपको दिख रही होंगी और ये 12 इंच की जो है स्टिक्स हैं, अगरबत्तियाँ हैं। तो इसके बारे में जानते हैं और एक एक सही फार्मूलेशन मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से कौन कौन से पाउडर का यूज़ करके आप जो 12 इंच की Mosquito Agarbatti है उसे आप बना सकते हैं। तो ये आज का प्रीमिक्स पाउडर फार्मूलेशन होगा। और सबसे पहले हम बात करते हैं मटेरियल्स के बारे में, क्योंकि प्रीमिक्स के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है रॉ मटेरियल्स। तो रॉ मटेरियल का बेसिक जो चीज़ें हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो ज़्यादा समय न लेते हुए बात करते हैं हम अपने टॉपिक के ऊपर। तो जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे तो हमने हेडिंग डाली है mosquito Agarbatti premix powder formulation. और जो सबसे पहले जो इंग्रेडिएंट्स हमारा आएगा, पहले मैं फर्स्ट नंबर अभी लिख लेता हूँ। बेसिकली जो Mosquito Agarbatti में जो पाउडर्स यूज़ होते हैं, तो इसमें से जो सबसे अच्छा पाउडर जो ज़्यादातर यूज़ किया जाता है Mosquito Agarbatti, Colour Agarbatti और काफ़ी सारे White अगरबत्ती में यूज़ की जाने वाली, वो है हमारा T one powder. T one powder जो कि काफ़ी सारी अगरबत्तियाँ इस पाउडर से बनाई जाती हैं और इसका क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि एक जो ज़रूरत होती है Colour Agarbatti और आपका हो गया White अगरबत्ती, Loban अगरबत्ती हो गई, सो इसके लिए सबसे ज़रूरी पाउडर्स होती है टी वन पाउडर, जिसमें हमारी Mosquito Agarbatti भी बनती है। इसमें से पाइन डस्ट भी आता है हमारे इंडियन मेड का, लेकिन मैं प्रीफर करूँगा टी वन पाउडर जो कि काफ़ी अच्छा होता है, लाइट होता है और दिखने में भी काफ़ी अच्छा जो है फाइन पाउडर है, फाइन डस्ट है ये। तो सबसे पहले हम इसका रेशियो जो है वो लेते हैं 750 ग्राम। तो टी वन पाउडर हमें लेना होगा 750 ग्राम, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे लिख लिया है। उसके बाद जो हमारा अगला पाउडर होगा उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे हमें दूसरी चीज़ की ज़रूरत होगी, वो है हमारा कैल्शियम पाउडर। तो कैल्शियम पाउडर हम ऐड करते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो ये हो गया हमारा कैल्शियम और उसके बाद हो गया हमारा पाउडर। अभी शॉर्ट नेम लिख रहा हूँ क्योंकि ये जो है स्क्रीन पे छोटी दिखती है राइटिंग्स, इसकी वजह से अगर पूरा करूँगा तो आगे के लिए दिक्कत हो जाएगी। तो ये हमको लेना होगा 250 ग्राम।
ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख लिया 250 ग्राम। और कैल्शियम का यूज़ क्यों किया जाता है मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जो पाउडर बेस होती है, जो पाउडर होती है वो काफ़ी हल्की होती है, और हल्की होने की वजह से एक तो उसमें डिपिंग रेशियो बहुत ज़्यादा आता है, जिसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग कैल्शियम पाउडर का यूज़ करते हैं। एक मिनिमम रेशियो पे ये यूज़ होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप इसे 50-50 ले रहे हो या फिर बहुत ज़्यादा, मतलब 250 ग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। कम आप कर सकते हो, 200 ग्राम, 150 ग्राम, 100 ग्राम आप अपने हिसाब से कर सकते हो, लेकिन 250 ग्राम जो है वो सफिशियंट है। इसमें आपकी काउंटिंग भी प्रॉपर रहेगी, जो डिपिंग का रेशियो रहेगा वो भी प्रॉपर रहेगा। तो इस वजह से कैल्शियम पाउडर हम 250 ग्राम लेते हैं। तीसरा चीज़ होगा हमारा, ये पाउडर के साथ में ही मिक्स करना पड़ेगा आपको, और इसके साथ होगा हमारा जोस पाउडर। जोस पाउडर जो है हमको लेना पड़ेगा 180 ग्राम। 180 ग्राम इसलिए क्योंकि ये जो पाउडर बेस जो है, तो पाउडर से जो बनी हुई अगरबत्तियाँ होती हैं उसमें गमिंग कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा लगती है, क्योंकि ये जो मशीन का जो मिक्सचर होता है, जो हमारा पिस्टन्स की जो चीज़ें होती हैं उसके लिए जो बॉन्डिंग हमें करना होता है, जैसे बॉन्डिंग होती है अगरबत्तियों में, तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है पाउडर फॉर्म में कि अगरबत्तियों के लिए। तो इसमें जोस पाउडर जो है आपको देना होगा मिनिमम 180 ग्राम। तो जोस पाउडर हो गया हमारा 180 ग्राम। और जोस पाउडर इसलिए क्योंकि ये क्वालिटीज़ को जो है हमारे पाउडर के साथ में मेंटेन करके रखेगा। और जैसा जानते हो जोस पाउडर की जो बनी अगरबत्तियाँ होती हैं उसकी क्वालिटीज़ अच्छी मानी जाती हैं। चाहे तो आप ग्वार गम भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं जो है जोस पाउडर की सलाह दूंगा। और तीसरा चीज़ होगा, तीसरा चीज़ हमारा हो गया, चौथा चीज़ हमारी लगेंगी। चौथा जो पाउडर है हमारा कलर। बेसिकली क्या है, जो स्टिक्स होती हैं ट्वेल्व इंचज़ की Mosquito Agarbatti, तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑरेंज कलर यूज़ किया जाता है। जैसे कि अभी स्टिक देख रहे हो तो इसमें भी ऑरेंज कलर यूज़ की हुई है। तो अभी ऑरेंज कलर आ, किस तरीके से जो कलर है वो लिया जाता है, तो ऑरेंज कलर बेसिकली जो स्टिक्स के पीछे जो आप कलर करते हैं उसमें बहुत सारी आते हैं, जैसे येलो ज़्यादातर यूज़ होता है, उसी तरीके से ऑरेंज भी यूज़ होता है, जिसे हम पिगमेंट कलर बोलते हैं। तो पिगमेंट कलर आपको यूज़ करना होगा इसमें, जो कि पाउडर फॉर्म में होनी चाहिए। और इसको कैसे डालना होगा वो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये हो गया हमारा ऑरेंज कलर पिगमेंट। पिगमेंट है छोटा सा मैं अभी लिख लिया हूँ। पिगमेंट अगर आप कभी नाम याद ना रहे तो पिगमेंट कलर करके आप मांग सकते हैं। चाहे तो आप इसके जगह पे ऑरेंज के जगह में आप यूज़ कर सकते हो पिंक कलर, या फिर और कोई कोई कलर हो, ग्रीन कलर सबसे ज़्यादा जो चलती हैं Mosquito Agarbatti में, ऑरेंज और ग्रीन कलर जो है ज़्यादा चलती हैं। तो ये दोनों कलर आप ले सकते हो, वो हमको लेना होगा फोर्टी ग्राम।
40 ग्राम जो है हमें कलर की ज़रूरत पड़ेगी इस प्रीमिक्स जो मिनिमम जो रेशियो मैं बता रहा हूँ उसके लिए। इसके बाद जो है जो सबसे ध्यान देने वाली चीज़ें हैं उसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि हमारे चार टाइप के मटेरियल्स हमने ले लिए, हमारा टी वन हो गया, कैल्शियम पाउडर हो गया, जोस पाउडर हो गया और हमारा ऑरेंज कलर हो गया। तो इन जो चीज़ें हैं, जो पाउडर्स हैं, तो इनको आप आपस में अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने से क्या होगा, जो जो इंग्रेडिएंट्स होंगे वो आपस में कॉम्बिनेशन अच्छे से हो जाएगा। और इसके साथ आपको टी वन हो गया, कैल्शियम, जोस पाउडर हो गया और कलर को भी साथ में मिक्स करना है। ऐसा क्यों, कई लोग जो है इसको पानी के साथ जो है यूज़ करते हैं, थोड़ा सा गर्म जो पानी होता है उसमें कलर डाल के, ऐसा भी आप कर सकते हो। लेकिन मैं क्या बोलूँगा, पाउडर के साथ जो है पाउडर का कॉम्बिनेशन अच्छा होता है। जैसे कि आपका ऑरेंज कलर पाउडर फॉर्म में है तो उसको पाउडर के साथ मिक्स करने पे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। और पानी डालने से क्या होता है ना, वो पानी जब आप कलर का मिक्सचर उस प्रीमिक्स में डालोगे तो पानी का जो कंटेंट होता है वो एक जगह जाके जमा हो जाता है, तो उससे क्या है एक प्रॉब्लम हो जाती है और अच्छे से मिक्स नहीं होता। इसलिए मैं कहना चाह रहा हूँ कि आपका जो ऑरेंज कलर है ना, उसे पाउडर को जो 40 ग्राम पाउडर हमने लिया हुआ है उसको इन तीनों पाउडर के साथ में आप मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद अच्छे से जो है आपको मिक्स कर लेना है। उसके बाद अगली चीज़ें जो लगने वाली है वो मैं आपको बताता हूँ। तो पांचवा इंग्रेडिएंट्स हमें क्या लगना होगा, क्योंकि पाउडर फॉर्म में जो जो चीज़ें होनी थी हमने ले ली हैं, जिसका रेशियो इस तरीके से है। इसके बाद आपको लेना होगा पोटेशियम नाइट्रेट। जैसा कि आप जानते होंगे जो बर्निंग पाउडर होती है उसका हम यूज़ करेंगे। और यहाँ पे पहले मैं लिख लेता हूँ। तो ये हो गया हमारा पोटेशियम नाइट्रेट। बेसिकली जो पोटेशियम नाइट्रेट है वो एक केमिकल नाम है और इसका हिंदी नेम जो है कालमी सोरा के नाम से हम जानते हैं, या फिर आप नहीं जानते होंगे तो इसका हिंदी नेम जो होता है वो कालमी सोरा होता है, जो कि एक खनिज पदार्थ से माना जाता है। ज्वलनशील खनिज पदार्थ मतलब किसी चीज़ों को जलाने में सहायता प्रदान करती है। उसी तरह हमारे अगरबत्तियों में भी ये जलने में सहायता प्रदान करती है। जैसे कि स्टिक्स हैं, ये स्टिक में जो स्टॉप बर्निंग की समस्या आती है, कभी स्टिक दो इंच जल के बुझ जाती है, कभी आधी जल के बुझ जाती हैं, जो कि जो पाउडर फॉर्म की अगरबत्तियाँ होती हैं, जैसे इस टाइप की जो अगरबत्तियाँ उसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम होती हैं। तो इसका सॉल्यूशन करने के लिए पोटेशियम नाइट्रेट का यूज़ किया जाता है और ये हमको 40 ग्राम लेने की ज़रूरत पड़ती है। और इसका यूज़ कैसे है वो अगले जो टॉपिक है उसमें हम बात करेंगे। तो अगला हमें अब एक रे खाली चीज़ें जो बच गई है वो है हमारी पानी, वाटर, जो कि हमको ज़रूरत पड़ेगी। वाटर हमें इस रेशियो में लेने की ज़रूरत पड़ेगी 750 ml। ये यहाँ पे हमने लिख लिया। 750 ग्राम आपको इस रेशियो के लिए पानी की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि एक परफेक्ट रेशियो है। और इस पानी के साथ में आपको जो ये पोटेशियम नाइट्रेट है उसको आपको यूज़ करना है। बेसिकली ये पोटेशियम नाइट्रेट जो है आपको नमक की तरह दिखेगा, नमक जैसे दानेदार होती है ना, उसी तरीके से आपको ये नाइट्रेट देखने को मिलेगा। और ये जो है पानी में आसानी से घुल जाती है। और थोड़ा सा सेक करने के बाद आप इसे अपने पानी को आप प्रीमिक्स पाउडर में डाल सकते हैं। पानी पानी यूज़ करने का तरीका क्या होगा, जैसे कि ये चार इंग्रेडिएंट्स आपने मिक्स कर लिए, ये जो बेसिकली हमारा है टी वन कैल्शियम, जोस पाउडर और ऑरेंज Colour, इन चारों मटेरियल्स को आप अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ये जो हमारा पोटेशियम नाइट्रेट है उसको पानी के साथ मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आप इस पानी को प्रीमिक्स पाउडर में डालिए। थोड़ा थोड़ा आपको देना होगा, अगर हाथ से अगर आप मिक्स कर रहे हैं तो, और मिक्सचर मशीन आपके पास है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसा पानी आप डालना चाहोगे डाल सकते हो। पानी का एक परफेक्ट रेशियो है, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, 20 ग्राम 50 ग्राम का डिफरेंस हो सकता है, तो आप अपने तरीके से देख लीजिए। तो इस तरीके से जो है पोटेशियम नाइट्रेट का यूज़ किया जाता है। और ये जो फार्मूलेशन है ये 100% मेरे द्वारा बनाए गए फार्मूलेशन है और इसका मैं काफ़ी समय से यूज़ भी कर रहा हूँ। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें जो है आपको इस तरीके से तैयार करनी है, जो कि ये हमारा फार्मूलेशन पूरा कंप्लीट रेडी हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से जो है आज का हमारा Mosquito Agarbatti प्रीमिक्स पाउडर का फार्मूलेशन था। और ये थोड़ा सा बताने में मेरे को टाइम ज़रूर लग गया, क्योंकि जो इंग्रेडिएंट्स है, पाउडर है, सारी चीज़ों को लिखने के लिए थोड़ी सी टाइमिंग लग जाती है। तो कुछ इस तरीके से जो है हमारा Mosquito Agarbatti का प्रीमिक्स पाउडर फार्मूलेशन रेडी हो जाता है और ये फार्मूलेशन आपको 100% क्वालिटीज़ में बनेगी। और इसके साथ साथ एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और देना चाहता हूँ, जैसे कि हमारा प्रीमिक्स पूरा रेडी हो जाने के बाद जब इसे हम मशीन में डालते हैं तो इसका जो डायामीटर होता है, जो डाई होती है स्टिक्स बनाने के लिए, उसका साइज़ मिनिमम होना चाहिए 3.2 या फिर 3.3 का जो डायामीटर होती है। पतला डाई आप ना यूज़ करें, क्योंकि जो पाउडर फॉर्म की स्टिक्स होती हैं उसमें बॉन्डिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो स्टिक्स जो है वो थोड़ी सी मोटी ही रहती है, जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे, तो ये 3.3 के आसपास ये स्टिक जो है बनी हुई है। तो इस तरीके से आप 3.2 या फिर 3.3 का ही डाई यूज़ करें, इसमें से आपका प्रोडक्शन भी अच्छा होगा और जो आपकी 12 इंचेस की जो बैम्बू है वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से चलेगी। तो ये फार्मूलेशन आपको अच्छा ज़रूर लगा होगा और कोशिश यही करूँगा कि ये वीडियोज़ में थोड़ी सी टाइमिंग प्रोसेस ज़्यादा हो गई है, अगले वीडियो में इस चीज़ को हम ध्यान रखेंगे। और एक चीज़ और जो मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इन सारी चीज़ों को, प्रोसेसों को बताने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है मेहनत लगती है। तो channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें। आने वाली वीडियो में किसी और नए फार्मूलेशन के बारे में बात करेंगे।